तो साथियों, अगर आपका bandhan bank में कोई भी खाता है और आप चाहते हो कि मैं अपने aadhaar card को अपने bandhan bank account के साथ लिंक कर पाऊँ, तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे बहुत आसान तरीके से अपने aadhaar card को अपने bandhan bank account के साथ लिंक कर सकते हो। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, कंप्लीट प्रोसेस क्या है, कितने समय में हमारा aadhaar card हमारे बैंक अकाउंट के साथ लिंक हो जाएगा, आज की वीडियो में हम प्रॉपर बात करने वाले हैं। वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूं। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं।
अगर आप अपने bandhan bank account में अपना aadhar card number update करना चाहते हो तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको कैसे करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, कंप्लीट प्रोसेस क्या है, इस पर्टिकुलर फॉर्म को कैसे फिल करना है, फॉर्म आपको कहाँ मिलेगा, आज मैं आपको सब कुछ डिटेल में बताने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है, क्योंकि बैंक के रिगार्डिंग जितने भी अपडेट्स होते हैं, जितने भी इशूज़ होते हैं, मैं आपको अपने इस चैनल पर शेयर करता रहता हूँ। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे ऊपर की ओर दिख रहा होगा क्या, बेसिक इन्फॉर्मेशन। उससे पहले हम लोग ये बात कर लेते हैं कि ये फॉर्म आपको कहाँ मिलेगा। ये फॉर्म आपको आपके बैंक ब्रांच में भी मिल जाएगा और आप चाहो तो इस पर्टिकुलर फॉर्म को अपने गूगल क्रोम ब्राउजर से भी डाउनलोड कर सकते हो। चलिए सबसे पहले हम लोग बेसिक इन्फॉर्मेशन पर फोकस करते हैं। यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन इसकी फिल करेंगे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, to the branch head bandhan bank. यहाँ पे देखिए आपको ब्रांच का नाम फिल करना है, ब्रांच का नेम क्या है आपके पासबुक में दिया गया होगा, सेम ब्रांच नेम आपको यहाँ पे लिख देना है। उसके जस्ट आगे आता है ब्रांच कोड, ब्रांच कोड आपको प्रॉपर तरीके से लिख देना है फ्रेंड, आपकी पासबुक में दिया गया होगा। डेट आपको उसी दिन की फिल करनी है जिस दिन आप ये फॉर्म अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करो। बहुत से लोग क्या कर देते हैं कि भाई फॉर्म एक दो दिन पहले ले आए हैं, डेट फिल कर दी है और दो चार दिन बाद जा रहे हैं सो ये फॉर्म सबमिट कर रहे हैं। ऐसी मिस्टेक मत करना। अगर बैंक वाले जरा भी कन्फ्यूज़ हुए कि ये पहले तो था नहीं, यहाँ पर मतलब आपने डेट गलत फिल कर दी है, तो आपका फॉर्म हटा देंगे। तो इसलिए आपको डेट उसी दिन की फिल करनी है जिस दिन आप ये फॉर्म अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करो। थोड़ा सा नीचे की ओर आते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, आई ओ वी कस्टमर्स नेम, मतलब है कि भाई आपका जो खाता खुला हुआ है वो किस नाम से खुला हुआ है, वही नाम आपको लिखना है, आपके पासबुक में दिया गया होगा। पासबुक में जो आपका नाम दिया गया है वही नाम आपको यहाँ पर लिखना है। बहुत से लोग क्या करते हैं, अपने घर का नाम डाल देते हैं, तो भाई ऐसी मिस्टेक नहीं करना है, आपको घर का नाम नहीं डालना है, आपको आपकी पासबुक में जो आपका नाम लिखा है वही नाम आपको यहाँ पे फिल करना है। नीचे आता है सी एफ I D, मतलब सी एफ नंबर आपकी पासबुक में दिया गया होगा, प्रॉपर तरीके से फिल कर देना है। उसके जस्ट आगे आता है अकाउंट नंबर, अकाउंट नंबर भी आपकी पासबुक में दिया गया होगा फ्रेंड, आपको परेशान नहीं होना, अकाउंट नंबर प्रॉपर तरीके से आपको यहाँ पर फिल कर देना है। और अकाउंट नंबर फिल करने के बाद आपको एक दो बार चेक भी कर लेना, कहीं ऐसा तो नहीं मैं कहीं मिस्टेक कर दिया हूँ। अब चलिए यहाँ पे हम लोग प्रॉपर तरीके से बेसिक डिटेल जो थी वो हम फिल कर चुके हैं। अब आते हैं अपनी प्रॉब्लम पर। भाई प्रॉब्लम क्या है हमारी, प्रॉब्लम क्या है हमारी, aadhar card number हम लोग क्या करना चाहते हैं, अपडेट करना चाहते हैं। यहाँ पे आपको आपका aadhar number लिख देना है, जो भी आपका aadhar number है प्रॉपर तरीके से aadhar number लिख दीजिए।
ये फिल करने के बाद अगर आप अपने अकाउंट में कुछ और भी यहाँ पे अपडेट करना चाहते हो तो वो भी आप इतने सारे ऑप्शंस में से सिलेक्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अब हम लोग आते हैं पीछे वाले पेज पर। यहाँ पे आपको लिखा हुआ है क्या डेट, डेट आपको उसी दिन की फिल करनी है। प्लेस आपको आपका एड्रेस प्रॉपर तरीके से फिल कर देना है। कस्टमर सिग्नेचर, तो यहाँ पे साथियों अब आपको सिग्नेचर करनी है। सिग्नेचर आपको वही करने हैं जो कि आपके खाते में लगे हुए हों। अगर आप सिग्नेचर कुछ भी कर दोगे, गलत कर दोगे, तो यहाँ पे हो सकता है आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाए। अगर आपके बैंक के साथ, आपके अकाउंट के साथ आपके सिग्नेचर मैच नहीं करेंगे तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा और हो सकता है कि आपकी प्रोसेस भी कंप्लीट ना हो। तो इसलिए आपको यहाँ पर सिग्नेचर वही करने हैं जो आपके खाते में लगे। बहुत से लोग भाई बंधुओं को क्या होता है, सिग्नेचर पता नहीं होते हैं भाई, वो भूल जाते हैं कि मेरे सिग्नेचर कौन से लगे हैं। तो आपको परेशान नहीं होना है, क्या करना है, आपको आपका आधार कार्ड लेकर जाना है और आपको सिग्नेचर वेरीफाई कराने हैं। पाँच सेकंड भी नहीं लगेंगे फ्रेंड वेरीफाई होने में, आपका अंगूठा लगेगा। सिंपल तरीके से आपके सिग्नेचर वेरीफाई हो जाएंगे और फिर आप वही सिग्नेचर के साथ क्या कर सकते हो, यहाँ पे अपना प्रॉपर तरीके से साइन कर सकते हो और यहाँ पे अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन ले सकते हो। थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ लिखा हुआ है क्या, फॉर ब्रांच यूज़ ओनली। तो यहाँ पे अब आपको कुछ फिल नहीं करना, ये पूरा का पूरा आपका बैंक एम्प्लॉय फिल करेगा। चलिए अब आते हैं डॉक्यूमेंट पर। डॉक्यूमेंट कौन कौन से लगेंगे भाई, तो डॉक्यूमेंट में आपको आपके आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी ले लेनी है और दोनों को अटैच करके आपको आपके बैंक एम्प्लॉय को दे देना है और कहना कि सर मेरा आधार कार्ड नंबर अपडेट कर दीजिए मेरे बैंक अकाउंट के साथ, या फिर मेरा आधार कार्ड लिंक कर दीजिए मेरे बैंक अकाउंट के साथ, दोनों ही सेम है। यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड लिंक कर पाओगे अपने बैंक अकाउंट के साथ। तो मैं आशा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much.